नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि पश्चिमी देश, खासकर कि यूरोपियन देश, इनका भारत के प्रति बहुत ही संकीर्ण नजरिया रहा है। लेकिन पिछले कुछ सालों में चीज़ें बदली हैं। भारत का आर्थिक तौर पर बहुत ही तेजी से विकास हुआ है, जिसकी बदौलत इन्हें भारत एक मार्केट के रूप में नजर आने लगा है। इसके अलावा चीन को काउंटर करने के लिए इन्हें भारत की मदद चाहिए। ऐसे में इनका धीरे-धीरे भारत के प्रति नजरिया बदला है और आज की तारीख में ये भारत के साथ अच्छे रिलेशन रखना चाहते हैं। लेकिन पता नहीं क्यों इनकी कुछ जो पुरानी एजेंसियां हैं या फिर इनके कुछ संस्थान हैं, इनकी आज भी वही पुरानी सोच है, ये भारत को कमतर आंकते हैं। ऐसे में इनका जो पुराना हैंगओवर था वो अभी तक शायद नहीं उतरा है। दरअसल पूरा मामला कुछ ऐसा है कि वर्ल्ड बैंक आप सभी लोग जानते हैं, ये एक ऐसी संस्था है जिसे पश्चिमी देश, खास करके यूरोपियन देश डोमिनेट करते हैं। हुआ क्या कि इन्होंने पूरी दुनिया के अलग-अलग देशों की आर्थिक विकास दर को जारी किया और ऐसा ये हर कुछ महीनों बाद करते रहते हैं। दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं की प्रिडिक्शन करते हैं, भविष्यवाणी करते हैं कि आने वाले कुछ महीनों में कैसा परफॉर्मेंस देंगी। तो इसी में इन्होंने भारत की प्रिडिक्शन भी करी, जिसमें बताया कि भारत की जो आर्थिक विकास दर है, जो जीडीपी है, वो आठ परसेंट रहेगी। अब आप कहेंगे आठ परसेंट तो बहुत इंप्रेसिव है, क्योंकि चीन की तो चार पाँच परसेंट के आसपास है। ऐसे में भारत के लिए बहुत ज़बरदस्त है। लेकिन नहीं, ये ऐसा नहीं है, क्योंकि पहले वर्ल्ड बैंक ने भारत की जो विकास दर रखी थी वो दस प्रतिशत रखी थी अब से कुछ महीने पहले, ये घटाकर उन्होंने आठ परसेंट करी है। और इस चीज पर शक इसलिए जा रहा है क्योंकि इस समय भारत में विदेशी निवेशक बहुत ही जमकर पैसा बरसा रहे हैं। आपने देखा होगा हमारा शेयर मार्केट जबरदस्त तरीके से आगे जा रहा है, हमारी कंपनियों को पैसा मिल रहा है, जो प्राइवेट हैं, सरकारी हैं, सभी फुल कैपेसिटी पर इस समय चल रही है और हमारी अर्थव्यवस्था नॉर्मलसी पर लौट रही है। ऐसे में हमारी विकास दर घटाना ये भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए नुकसानदायक हो सकता है। क्यों? मैं आपको पहले भी बताता आया हूँ कि जो आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है या दूसरी बड़ी संस्थाएं हैं, जब ये विकास दर जारी करती हैं ना, तो दुनिया भर के जो निवेशक हैं वो इस पर निगाह रखते हैं। मान लीजिए वर्ल्ड बैंक ने कहा कि जी चीन की विकास दर सात परसेंट रहेगी, भारत की दस परसेंट रहेगी, तो इससे निवेशक क्या करता है कि जी अगर हमने चीन में सौ रुपये लगाए तो शायद हमारे एक सौ सात होंगे, लेकिन भारत में लगाए तो हमारे एक सौ दस होंगे, तो वह भारतीय मार्केट में पैसा लगाएंगे। इससे कि भारतीय अर्थव्यवस्था और भारतीय मार्केट बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी, भारत को बहुत फायदा इसका मिलता है। अब आप कहेंगे चलिए वर्ल्ड बैंक ने कुछ सोच समझ कर ही घटाई होगी, कुछ एनालिसिस किया होगा। तो देखिए मैं आपको एक आंकड़ा दिखाता हूं जो अब से कुछ देर पहले आया है और इसे छापा है P H D C C I, एक चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, जिसने बताया है कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस में भारत की विकास दर दस दशमलव दो पाँच रहने वाली है। और ये सिर्फ़ एक संस्था नहीं है, ऐसी बहुत सारी एजेंसियाँ हैं जो कह रही हैं कि भारत की आर्थिक वृद्धि 10 परसेंट रहेगी, नहीं तो नौ, साढ़े नौ तो इससे कम तो बिल्कुल जाएगी ही नहीं। तो ऐसे में वर्ल्ड बैंक जैसी इतने बड़ी संस्था का भारत की जीडीपी को इतना ज़्यादा हैवीली गिराना, ये अपने आप में क्वेश्चनेबल तो बिल्कुल है। क्योंकि देखिए, जो फाइनेंशियल मार्केट है ना, वहाँ पर जो लड़ाई होती है ना, वो ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो वन परसेंट के लिए भी होती है और ये तो सीधा सीधा दो परसेंट गिराई गई है। ऐसे में अब समय ये आ गया है कि भारत भी जो अपनी बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं बड़े बड़े संस्थान हैं और साथ ही जो बड़े मीडिया हाउसेज हैं, उनसे कहे कि आप भी इन पश्चिमी देशों की जो जीडीपी के आंकड़े हैं, वो जारी करें हर साल, हर महीने, ताकि इनके साथ जैसे को तैसा किया जा सके, क्योंकि यही इनका इलाज है। इसके अलावा इन्हें सीधा नहीं किया जा सकता। हालाँकि आपका इस पूरे मामले पर क्या मानना है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you very much for watching video.